हेलो एवरीवन, इस वीडियो में आप Class 8 के English Chapter 9 पढ़ने वाले हैं। तो इसका शीर्षक है Sikkim. Sikkim के बारे में आप तो जानते ही हैं, अगर नहीं जानते हैं तो इस चैप्टर में आपको वैसे भी विस्तार से जानने को मिल ही रहा है। तो सबसे पहले चलिए और इसका वार्मर देखते हैं। तो वार्मर क्या है? तो वार्मर है, have you ever visited a mountainous state. क्या आपने कभी ऐसे राज्य गए हैं जहाँ पहाड़ है, माउंटेनियस यानी वहाँ पे पहाड़ है, आप पहाड़ों पे घूमे होंगे। इफ़ यस, आपका यदि आंसर है हाँ, tell class about its people, food habit, dresses, climate etc. यानी आपको बताना है कि आपने वहाँ पे क्या-क्या देखा, वहाँ के लोगों के ड्रेस कैसे थे, वहाँ के लोग क्या खाते थे, वहाँ के लोगों की हैबिट यानी आदतें किस प्रकार की है, वहाँ की जलवायु कैसी है, क्लाइमेट मीन्स जलवायु। तो इन सभी चीज़ों के बारे में अपनी क्लास में बताइए। तो चैप्टर शुरू होता है यहाँ से। Sikkim is a tiny mountainous state. Sikkim एक छोटा सा राज्य है जो कि माउंटेनियस है। माउंटेनियस का अर्थ होता है पर्वतीय, पर्वतीय राज्य है। कहाँ में है? तो in the heart of the eastern Himalaya. Himalaya के जो ईस्ट का भाग है उस भाग को हार्ट यानी दिल कहा जाता है, हिमालय का दिल कहा जाता है। उसी भाग में हिमालय ये Sikkim भी स्थित है। It is bounded by the Tibetan plateau in the north. ये जो Sikkim है ये घो-, घिरा हुआ है। बाउंडेड का अर्थ होता है घिरा हुआ है। किस चीज़ से घिरा हुआ है? तो तिब्बतन प्लेटिया से घिरा हुआ है। तिब्बतन क्या है? तिब्बत, तिब्बत एक देश है जिससे क्या है ये घिरा हुआ है उसकी सीमा से। The Chumbi valley of the Tibetan, the kingdom of Bhutan in the east. और चंबुई वैली और जो कि तिब्बत, तिब्बतन में ही है यानी तिब्बत में ही है, और भूटान ये उसी के बगल में है जो कि भूटान से घिरा हुआ है। ईस्ट, ईस्ट में कौन घेर रखा है Sikkim को? तो भूटान। भूटान भी एक देश है छोटा सा। नेपाल इन द वेस्ट, और नेपाल भी एक छोटा सा देश है जो कि वेस्ट से घेर रखा है, यानी वेस्ट की दिशा में कौन है? तो नेपाल है। And Darjeeling, Darjeeling in the south, और ये जो दार्जिलिंग है ये किधर से घेर रखा है? तो साउथ की दिशा से, साउथ। और यहाँ जो दार्जिलिंग है वो है वेस्ट बंगाल में। वेस्ट बंगाल क्या है? ये भारत का एक राज्य है। इन 1975 यानी 1975 में Sikkim became the twenty twenty two state of India, यानी 22वें राज्य बन गया था जनसंख्या के दृष्टि से।
It has only five five lakh fourteen thousand four hundred ninety three inhabitants. Inhabitants का अर्थ होता है निवासी। तो यहाँ पर पाँच लाख चालीस हज़ार चार सौ तिरानवे ही निवासी रहते हैं, यानी लोग रहते हैं। And a total area of और सात हज़ार छियानवे स्क्वायर किलोमीटर्स टोटल एरिया है, टोटल क्षेत्रफल है Sikkim की। तो आपसे पूछा जा सकता है कि Sikkim कब बना है, तो बाईसवें राज्य तो उन्नीस सौ पचहत्तर में, और इसका क्षेत्रफल कितना है, तो बोलना है आपको पाँच हज़ार पाँच लाख चालीस हज़ार चार सौ तिरानवे यहाँ के इनहेबिटेंट्स, यहाँ का यहाँ लोग रहते हैं। और यहाँ की जो एरिया है वो है सात हज़ार छियानवे स्क्वायर किलोमीटर्स। सात हज़ार छियानवे स्क्वायर किलोमीटर्स जो है ये तो फिक्स है, यहाँ ये तो बढ़ेगा नहीं क्योंकि क्षेत्रफल तो बढ़ा नहीं सकते हैं आप, लेकिन जनसंख्या को बढ़ाया जा सकता है। तो ये पहले वाली जनसंख्या दी गई है, अभी की जनसंख्या ज़्यादा भी हो सकता है और जनरली होता ही है, जनसंख्या बढ़ती ही है, तो जनसंख्या बढ़ करके ज़्यादा हो गया होगा, क्योंकि ये किताब आज नहीं छपी है, बहुत दिन पहले छपी है, ठीक है। तो इस जनसंख्या को आप प्रीफर नहीं कर सकते हैं कि आज भी यही जनसंख्या होगी, पर क्षेत्रफल इसमें इतना ही होगा, क्षेत्रफल को बढ़ाया नहीं जा सकता है। चलिए अब आगे समझते हैं। तो क्षेत्रफल फिक्स है तो आप क्षेत्रफल को याद कर लीजिए, ठीक है। उसके बाद Sikkim is the least polluted state of India, और Sikkim जो है बहुत ही कम पॉपुलेटेड स्टेट ऑफ इंडिया, ये बहुत ही कम जनसंख्या वाला राज्य है, बहुत ही कम। द वर्ड, द वर्ड का मतलब यहाँ पे आगे बताई जा रही है, the word Sikkim is a combination of two words. ये जो Sikkim वर्ड है यानी शब्द है, ये दो सब वर्ड से मिलकर बना है। पहला वर्ड है सु एंड दूसरा है एंड किम। सु का अर्थ होता है, सु मीन्स न्यू, सु का अर्थ होता है नया, एंड किम मीन्स पैलेस, और, और का मतलब या, या तो आप पैलेस कह लीजिए महल, पैलेस मतलब महल, और या आप हाउस कह लीजिए घर। तो इसका मतलब क्या हुआ, Sikkim का क्या अर्थ हुआ, तो कह रहा है कि देयरफॉर, इसीलिए, देयरफॉर का अर्थ होता है इसीलिए, इसीलिए द वर्ड मीन्स, यानी ये जो Sikkim है इसी को यहाँ पे इंगित किया जा रहा है, द वर्ड, उस वर्ड के बारे में कहा जा रहा है, मीन्स न्यू पैलेस और हाउस, यानी Sikkim का अर्थ क्या बताया गया है, तो Sikkim का अर्थ बताया गया है नया महल या घर।
In reference to the palace built by the state first ruler, जो कि रेफरेंस करता है, रेफरेंस करता है किसको इंगित करता है, तो वहाँ के जो प्रथम रूलर थे, यानी रूलर मतलब शासक, जो प्रथम शासक हुए थे, सम्राट हुए थे, जिनका नाम यहाँ पे बताया जा रहा है कि फुंस, फुनसोक नामग्याल, ये वहाँ का नाम है, जो कि पहला रूलर थे, उनका नाम है Phuntsok Namgyal. The Tibetan name for Sikkim is Denjong. तो ये इसको समझिए, कह रहा है कि the Tibetan name for Sikkim, ये जो Sikkim है, Sikkim का, Sikkim के लिए तिब्बत में जो नाम दी जाती है वो देनजोंग दी जाती है Sikkim को। Sikkim को तिब्बत में देनजोंग कहा जाता है। और देनजोंग का क्या अर्थ होता है उसे समझिए। विच मीन्स, देनजोंग का क्या मतलब है, which means the valley of rice. ये जो देनजोंग है इसका अर्थ होता है वैली ऑफ राइस, और इसका हिंदी अर्थ होता है चावल की घाटी। Sikkim is divided into four district. Sikkim जो है पूरे राज्य को केवल चार डिस्ट्रिक्ट यानी चार जिले में विभाजित किया गया, बांटा गया है। विच इंक्लूड ईस्ट Sikkim, जिसमें से एक है ईस्ट Sikkim, दूसरा है वेस्ट Sikkim, तीसरा है north Sikkim and south Sikkim, चौथा है साउथ Sikkim. सभी दिशा में यानी चारों दिशा में एक एक डिस्ट्रिक्ट बना दिया गया है। द डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर्स यानी डिस्ट्रिक्ट में जितनी भी समस्या होंगी मुख्य रूप से कहाँ पे सॉल्व होगा उन सारी समस्याओं का, तो हेडक्वार्टर्स जो बनाए गए हैं आर गंगटोक। और हेडक्वार्टर्स कहाँ में है, तो गंगटोक में है। जंगिंग, मंगन एंड नामची रिस्पेक्टिवली, ये एक दो और तीन, ये तीनों क्या है, नाम है जो कि रिस्पेक्टिवली है। जैसे हमारे देश में, हमारे देश भारत, यहाँ के जो लोग होते हैं जैसे नरेंद्र मोदी, सीएम नीतीश कुमार, जो ये सारे लोग हैं, क्या है, ये रिस्पेक्टिवली भी है, इनको सम्मान मिलना चाहिए क्योंकि अच्छे नेता हैं, नेता हैं। तो उसी प्रकार से यहाँ के जो नेता हैं ये इनको रिस्पेक्ट दी जाती है वहाँ पे, इसीलिए बोला गया है रिस्पेक्टिवली, ठीक है, उनको रिस्पेक्ट दी जाती है वहाँ पर, यानी सम्मान दिया जाता है, सम्मान किया जाता है। Gangtok is the capital of Sikkim. आपसे पूछा जाएगा कि Sikkim की राजधानी कहाँ, तो आप कहिएगा गंगटोक। कहाँ? गंगटोक। तो गंगटोक Sikkim की राजधानी हुई। तो कहा जाता है कि ये जो गंगटोक का लिटरली, लिटरली का अर्थ होता है शाब्दिक, यानी शब्द के आधार पर जो बताई जा रही है, गंगटोक का मतलब होता है Gangtok meanings a high hill, यानी ये जो गंगटोक है इसका अर्थ होता है हाई हिल, और हाई हिल का अर्थ होता है ऊंची पहाड़ी। It offers magnificent view of the snow clad Kanchenjunga. और ये जो गंगटोक है, यहाँ पर जब आप खड़ा होकर के कंचनजंघा को देखेंगे तो कंचनजंघा क्या है, एक चोटी है, हिमालय की चोटी।
तो यहाँ पर आपको मैग्निफिसेंट का अर्थ होता है सुंदर या शानदार, व्यू का अर्थ होता है नज़ारा। तो शानदार नज़ारा आपको गंगटोक से कंचनजंगा का नज़र आएगा, यानी आप गंगटोक में खड़ा होकर के कंचनजंगा के सुंदर दृश्य को देख सकते हैं। द वर्ल्ड थर्ड यानी दुनिया के तीसरे हाईएस्ट पीक यानी सबसे ऊंचे highest peak which is regard as the guardian deity of Sikkim. दुनिया के तीसरे थर्ड सबसे ऊंचे जगह में से एक है कंचनजंगा। आपसे पूछा जा, जाता है कि दुनिया के तीसरे सबसे ऊंचे शिखर कौन सा है, तो आप कहिएगा कंचनजंगा। अब इसी को कंचनजंगा को क्या कहा है, क्योंकि ये भी क्या करता है, ये जो Sikkim को फायदा पहुंचाता है। किस प्रकार से, तो आगे देखिए, तो कह रहा है कि रिगार्डेड, रिगार्डेड यानी माना जाता है, क्या किया जाता है, माना जाता है या समझा जाता है एज द गार्डियन डाइटी। ये जो गार्डियन डाइटी है इसका अर्थ होता है संरक्षक देवता, संरक्षक देवता ऑफ Sikkim. Sikkim का संरक्षक देवता के रूप में ये जो कंचनजंगा है ये काम करता है, क्योंकि कंचनजंगा की चोटी बहुत ऊंची होती है, इसे पार करके आना दुश्मनों के लिए बहुत कठिन होता है, इसीलिए ये जो Sikkim है बहुत ही सुरक्षित है अपने जगह पर, इसीलिए यहाँ के लोग इसे अपने, अ, ये कंचनजंगा को अपना देवता मानते हैं, ऐसा माना जाता है, ऐसा समझा जाता है, ठीक है। उसके बाद आगे चलते हैं, Sikkim is rich in flora. Flora का अर्थ होता है वनस्पति, यानी पेड़ पौधों से भरा हुआ राज्य है। एंड फाउना, फाउना मतलब जीव जंतु, जीव जंतु भी बहुत है वहाँ पे। स्ट्रीम्स मतलब धाराएं, नदी की धाराएं आपको मिल जाएगी। एनिशियंट, एनिशियंट का मतलब प्राचीन। मोनास्टर, मोनास्टरीज एंड लेक्स, मोनास्टरीज का अर्थ होता है मठ, ठीक है, मोनास्टर का अर्थ होता है मठ और मोनास्टरीज मठों, बहुत सारे मठों जिसमें बौद्ध भिक्षु रहते थे वो। एनिशियंट का मतलब होता है प्राचीन, तो बहुत साल पहले जो मठ बना था वही वहाँ पे आज भी है। एंड लेक्स, लेक्स का अर्थ होता है झील, झील भी है। The flora of Sikkim includes the rhododendron, rhododendron, और ये रोडोडेंड्रोन क्या है, तो द स्टेट ट्री यानी ये राजकीय पेड़ है, ठीक। उसके बाद orchid, fig, banana, sal tree and bamboo, oak, chestnut, maple, birch, alder and magnolia also grow in large number of. ये सभी जो बताएं आपको ये फल का नाम है और यहाँ पे बहुत भारी मात्रा में ये सारे फल उगाए जाते, उगाए जाते हैं, उपजाए जाते हैं। The orchid Dendrobium nobile is the state flower of Sikkim. आप इस बात को जरूर याद रखिए।
ये पूरा नाम है ऑर्चिड डेंड्रोबियम नोबाइल। ये एक फूल है जो कि केवल Sikkim में ही पाई जाती है, इसीलिए इसको Sikkim की राजकीय फ्लावर यानी फूल कहा जाता है। आपसे सवाल पूछा जाएगा कि Sikkim की राजकीय फ्लावर क्या है, तो आप क्या कहेंगे? ऑर्चिड डेंड्रोबियम नोबाइल। उसके बाद the fauna of Sikkim includes the snow leopard. जो फ्लोरा अरे फाउना है, फाउना में क्या आता है? जीव जंतु आते हैं। तो यहाँ में यहाँ कौन कौन से जीव जंतु इंक्लूड मतलब उसमें शामिल किया गया है, कौन कौन से जीव मुख्य रूप से पाए जाते हैं उसका नाम यहाँ पे बताया जा रहा है कि स्नो लिपर्ड। ये इसका मतलब होता है, स्नो का मतलब बर्फ पे जो लेपर्ड होते हैं, तेंदुआ होते हैं, वो बर्फ में जो तेंदुआ होते हैं। द मस्क डियर, ये भी नाम है, मस्क डियर, डियर मतलब भालू। The bharal bhoral, the Himalayan tahr, the red panda, the Himalayan marrow marmot, the serow, the goral, the barking deer भौंकने वाला हिरन, the common langur, the Himalayan black bear, the clouded leopard, the marbled cat, ये बिल्ली है, द लेपर्ड कैट, ये ऐसी बिल्ली जो लेपर्ड की तरह दिखता है, द वाइल्ड डॉग जंगली कुत्ता, द तिब्बतन वोल्फ तिब्बत के भेड़िया, the hog badger, the buttrong, the jungle cat जंगली बिल्ली, and the civet cat. Among the animals more commonly found are yaks. ये सारे आपको बताएं वहाँ जो जो जीव जंतु हैं उसके बारे में उसका नाम बताए हैं, तो वहाँ पाए जाने वाले जीव के नाम है, ठीक है। उसके बाद जीव जंतु के नाम है। और याक जो है वहाँ पे mainly regard for their milk, yak जो वहाँ के लोग पालते हैं किस चीज़ के लिए मुख्य रूप से, तो रिगार्ड रियरेड, रियरेड का मतलब होता है पाला जाता है, फॉर देयर मिल्क, किस चीज़ के लिए पाला जाता है, तो मिल्क के लिए पाला जाता है, मीट के लिए पाला जाता है, यानी वहाँ के लोग ये याक के दूध भी खाते हैं, मीट भी खाते हैं, and as beast of burden, और इसका इस्तेमाल ये बर्डन यानी बोझा ढोने में भी करते हैं। किसका? याक का इस्तेमाल करते हैं, इसीलिए बहुत ही उपयोगी जानवर है वहाँ के लिए। अब चूँकि ये ठंड प्रदेश है और आप भी जानते हैं कि याक एक ठंड प्रदेश में रहने वाला जंतु है। उसके बाद the birds found in Sikkim, अब यहाँ पे जीव जंतु तो आपने देख ही लिए हैं और यहाँ पे पक्षियाँ भी तो होगी, तो पक्षियाँ कौन कौन है? The birds found in Sikkim include the Impean pheasant, Impeyan pheasant, the cream crimson horned pheasant, the snow partridge, the snow rooster, the lammergeier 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 and griffon vultures as well as golden as well as साथ ही साथ ये सारे तो पक्षी पाए ही जाते हैं, एज वेल साथ ही साथ गोल्डन ईगल, कोयल और ब्लोवर्स, वुड कॉकर, वुड कॉकर कठफोड़वा, wood cockers and sand pipers, pigeons, babblers and robins, इस प्रकार के पक्षियाँ वहाँ पर पाए जाते हैं। आपसे नाम पूछा जा सकता है कि Sikkim में कौन-कौन से पक्षियाँ पाई जाती है, तो आप ये सारे नाम लिख दीजिए। उसके बाद Sikkim is predominantly inhabited by the Lepchas. Predominantly का अर्थ होता है प्रमुख रूप से या मुख्य रूप से, इनहेबिटेंट का अर्थ होता है निवासी हुए हैं। कौन कौन से निवासी यहाँ के मुख्य रूप से, तो लेप्चाज हैं यहाँ के मुख्य निवासी, नेपालीज भी हैं यहाँ के निवासी, एंड भुटिया, भुटिया यानी भूटान के जो कुछ लोग हैं वो भी यहाँ पे रहते हैं, निवासी हैं। नेपाली भी यहाँ के निवासी हैं। Is the lingua franca of Sikkim, Nepali, Nepali is the lingua franca of Sikkim. Nepal के जो एक भाषा है लुंगुआ फ्रांसा, वो यहाँ के, यहाँ के भाषा है जो कि संपर्क भाषा है। लुंगुआ फ्रांसा का कहा जाता है संपर्क भाषा। जो लोग एक दूसरे से बात करते हैं वो इसी भाषा में बात करते हैं। तो आपसे सवाल पूछा जाएगा कि लुंगुआ फ्रांसा क्या है, तो आप कहिएगा Sikkim में बोले जाने वाली एक संपर्क भाषा है जो एक दूसरे से लोग बात करते हैं। जैसे हम लोग संपर्क भाषा में क्या इस्तेमाल करते हैं, हिंदी इस्तेमाल करते हैं, हम लोग हिंदी से बात कर रहे हैं। English and Hindi are also spoken, और हिंदी भी बोली जाती है, इंग्लिश भी बोली जाती है, और ऑल्सो स्पोकन एंड अंडरस्टूड, और समझा भी जाता है वहाँ पे। In most of Sikkim, Sikkim में अधिकांश जगह अदर लैंग्वेज, और इन सभी छोड़ करके लिंगुआ फ्रांसा और हिंदी इंग्लिश को छोड़ करके भी वहाँ पे और भी भाषा बोली जाती है। सोचने वाली बात यह है कि इतना छोटा सा राज्य और इतने सारे भाषाएँ, हाँ बिल्कुल। तो इसमें और भी कौन है, other language are spoken is Sikkim include, इसमें और कौन कौन सी भाषा Sikkim में बोली जाती है उसका नाम सुन लीजिए। तो भुटिया भी बोली जाती है, भुटिया यानी भूटान में जो भाषा बोली जाती है वो भी, गरगुंग, लेप्चा, लिम्बू, मघार, निवारी, राई, सेहरा, सुन, सुनवार एंड तमांग, ये सभी भाषा हैं जो वहाँ पर और भी बोली जाती हैं। The people in the rural areas grow cardamom, ginger, orange, apple, tea and orchids. यानी ये बताया जा रहा है कि जो ग्रामीण लोग हैं, रूरल, रूरल का अर्थ क्या होता है, ग्रामीण, ग्रामीण एरिया में जो लोग रहते हैं वो कार्डेमम यानी इलायची को उपजाते हैं, जिंजर अदरक उपजाते हैं, orange, apple, tea and orchids, ये सारी चीज़ें क्या करते हैं, उपजाते हैं। जैसे हमारे यहाँ धान मक्का उपजाया जाता है।
Rice is grown on the high hill sides, यानी पहाड़ी की ओर में क्या उगाया जाता है, तो राइस उगाई जाती है, यानी चावल उगाया जाता है। Of the southern areas, south की दिशा में ऊंचे ऊंचे पहाड़ियों पर चावल उगाए जाते हैं। Sikkim is the biggest producer of cardamom in India. पूरे भारत में Sikkim से ही सबसे ज़्यादा इलायची, Sikkim में ही सबसे ज़्यादा इलायची उपजाई जाती है और यहाँ पे प्रोड्यूस होता है। द मिनरल्स माइंडेड, मिनरल्स मतलब समझ लीजिए खनिज, खनिज में से क्या क्या यहाँ पर, खनिज में से क्या क्या पाया जाता है। तो इन Sikkim, Sikkim में तो copper, dolomite, limestone, graph, graphite, mica. Mica का अर्थ होता है अभ्रक, अब इसे याद रखिए, मिका का अर्थ अभ्रक। आयरन एंड कोल, कोल यानी कोयला। तो इस प्रकार की चीज़ें मिनरल्स हैं जो Sikkim में ज़मीन से निकाला जाता है। The people of Sikkim celebrate major Indian festivals. यहाँ के जो लोग हैं Sikkim में रहने वाले, मेजर का मतलब होता है बहुत सारे लोग इंडियन फेस्टिवल सेलिब्रेट करते हैं। अब इंडियन फेस्टिवल में कौन कौन से हैं? सच एज दिवाली, उसमें से है दिवाली एंड दशहरा। दिवाली और दशहरा तो वो भी मनाते हैं। As the people of Sikkim mostly follow Buddhism, और वो लोग ये हिंदू धर्म के जो त्यौहार को तो मनाते ही हैं, साथ ही साथ वो लोग बुद्धिस्ट, बुद्धिज्म यानी बौद्ध धर्म को मानने वाले हैं, ज़्यादातर लोग बौद्ध धर्म को मानते हैं। The festivals celebrated here are associated with the Buddhist festivals. और यहाँ जो फेस्टिवल मनाए जाते हैं ज़्यादातर दशहरा और दिवाली को छोड़ करके, वो बुद्ध धर्म से संबंधित फेस्टिवल है यानी त्यौहार है। तो अब चलिए जानते हैं कि कौन-कौन से ऐसे फेस्टिवल हैं जो बुद्ध धर्म से जुड़ा हुआ है, बौद्ध धर्म से जुड़ा हुआ है। The popular festivals they celebrated include Losar, Saga Dawa, लावाब, Lhabab, Drupchen, Fang, Lhab Sole, Drukpa, Tesi, Bumchu, Losoong, Tihar, Dashain, Dashain and Christmas. ये सारे त्यौहार हैं जो Sikkim के लोग मनाते हैं और ये सारे त्यौहार बौद्ध धर्म से संबंधित है और ये बहुत ही पॉपुलर यानी लोकप्रिय त्यौहार है Sikkim में। That's all.